जिले के चाल तानाच शेत्र में कुछ नकाप पोश बदमाशों के द्वारा देर रात एक वेवसाई के घर में घुश कर उसके साथ मारपीट करने की बड़ी वारदात को अंजाम देने का मामलास सामने आया है इस घर्णा में बदमाशों ने वेवसाई वा उसके परिजनों के साथ मारपीट की है जिससे वेवसाई वा परिजन को चोटे आयी है वहीं व्यापारी के घर में लेके CCTV कैमरे में घर्णा के कुछ फूतेज सामने आये है वहीं इस घटना की सूचना पर खरसिया S.D.O.P. वचाल T.I. दलबल के साथ मौके पर पहुचे और मौका मौयना का घटना के बारे में जानकारी हांसिल की इस समंद मिली जानकारी के अनुसार संदे के अधार पर पुलिस चांपाच शेतर के कुछ यूको से पूसाच कर रही है वह इस घटना को लेकर शेतर में भाय का माहौल व्यापत है इस समंद मिली जानकारी के अनुसार बीती रात करीवा उसकी मा को चूटे आई है उन्होंने बताया कि चांपाच शेतर के तीन संदिक यूको से पुलिस पूसाच कर रही है इस मामले के समंद चाल थाना के एक अधिकारी ने फोन पर बताया कि भीती रात पांश नकापोस बदमाश हाठी काओं की व्यापारी प्रदीप के घर देरा चोरी की नियस से घुसे थे इस दोरान बाहर सो रहे एक परिजन की नीद खुल गई जिसके बाद शोर शराबा होने पर बदमाशो वा परिजनों के बीच हाता पाई हुई अधिकारी ने का कि जल्द ही इस मामले का परदाफाश किया चाएगा धरम जगर से भरतला साहू की रिपोर्ट